कबर बाडमेर के पश्पद्रा से है जहां विधायक मदन प्रजापत ने अपने विधायक कोश में से एक करोड एक लाख रुपे की राशी सैयोग के रूप में दी है विदायक मदन प्रजापत ने 25-25 लाख रुपे की राशी नगर परिशद बालोत्रा राज किये नहटा चिकित साले पंचाय समिती बालोत्रा वा पंचाय समिती कल्यानपूरा को देकर आमजन की सेवा करने की अपील की है इस मौके पर विदायक प्रजापत ने कहा कि बचाव ही उपचार है सभी लोग अपने अपने घरों में रहें बिना काम बाहर ना निकले क्या क्या लोगडाउन को लिए आपकी द्वारक किया गया है यह महा मारी देशी नहीं लेकिन पूरे विश्व में तो सभी दुखी है यार इस दुख की शंकट की गड़ी में हर जन परते निभी का दाई को बनता है फार्द है कि जितनी मदद करें वो कम है और सरकार और मा पाद निभी के रहे हैं पूरे परदेश में को सरकार हर तरह से तो सयोग कर रही है अपना भी वर्ज बनता है कि जन्ता ने अपने विश्वास व्यक्त किया है तो यह मदद करना को एसा नहीं अपना धर्म है और इस शंकट में सभी मैं अपील करता हूँ को अपने परोशी को ध्यान में रखें। मेरा परोशी कोई भूएखन नहीं रहे, कोई व्यक्ति भूएखन नहीं श्वये अगर एक प्रिवार एक व्यक्ति का बोजम ज़्यादा बणा लें तो मेरे क्याल से कोई व्यक्ति दिती नहीं हो सकता और सभी बामासा और सवेश्वी संस्ता हैं और सभी जो स्योग कर रहे हैं मैं सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं यह समय बड़ा दुप की गड़ी है इसमें बीना भेदबाव बीना फुर्णा को आ रहा है जीन है लेवेबर हो कि अजिए जिले में एक मामला सामने आया है तो उसको लेके अधा भी दूसरे की सुन्ना में अभी भाईद मेर में तुर्वाडए की महरबनी है और काम ना करता है कि जल्दी की दिमारी चजड़ से हाथ्मा हो और शईज का वाक करना करना ही सबसे बड़ी मदद है अगर यह पालना नहीं की आने वाले समय में बड़ा रूप अगते लिया इनकी पूर्थी और रूप्राई अगर नहीं बड़ा है तो यह थे तर्पद्रा विदाएक मदन पद्रपद्र इनका साथ तोर के यह कहना है कि लोग डाउन का पालन करें बिना कारी घर से बाहर नहीं निकलें मेरे सयोगी सदासीव के साथ सवाई शैन एवन टीवी बालोतर अगर में